जय हिंद दोस्तों, आप लोगों का स्वागत है फिर से एक नई वीडियो में। दोस्तों, ये नई वीडियो के माध्यम से आज हम लोग जानने वाले हैं कि छह एक्सप्रेस जो बिहार में एक साथ लॉन्च होनी थी, बट चार एक्सप्रेस बिहार में जो लॉन्च हो चुकी है, उसमें से दो एक्सप्रेस बचे हुए दो एक्सप्रेस के साथ क्या हुआ है और किस डेट को जो है पीएम नरेंद्र मोदी कहाँ से लॉन्चिंग करने वाली है, इसका इनॉग्रल जर्नी और कॉमर्शियल जर्नी कब होने वाली है, इनका टाइमिंग क्या होने वाला है। दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से हम लोग जो ये दो एक्सप्रेस को फुल डिटेल्स में जो है चर्चा करेंगे। दोस्तों, अगर आप लोग जो है इस चैनल पर पहली बार जो है विजिट किए हैं और पहली बार हमारे वीडियो को देख रहे हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा इसी तरह के अपडेट के लिए। तो चलिए दोस्तों, अब इस वीडियो को बिना देर के हुए स्टार्ट करते हैं और जानते हैं डिटेल्स वीडियो को। माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बुधवार को मतलब कल जो है बिहार के बेतिया आएंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पाँच दिनों के अंदर दूसरी बार बिहार आएंगे। छह March को प्रधानमंत्री का बेतिया में कार्यक्रम है। ये बेतिया से बिहार के बीस हजार करोड़ रुपये से अधिक का शिलान्यास करेंगे और उद्घाटन करेंगे। कई रेलवे परियोजना का भी उद्घाटन यहीं से करेंगे। दोस्तों, आपको बता दूं, 6 March मतलब कल जो है बुधवार को पीएम नरेंद्र मोदी raxaul jogbani वे वीकली एक्सप्रेस नई ट्रेन की सौगात देंगे। बेतिया से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए नई ट्रेन का शुभारंभ करते हुए हरी झंडी दिखाकर इन ट्रेन को रवाना करेंगे। दोस्तों, ये नई ट्रेन 11 March से raxaul jogbani के बीच अप डाउन वे वीकली ट्रेन नियमित रूप से चलने लगेगी। पूर्व मध्य रेल के मुख्य जनसंपर्क अधिकारी वीरेंद्र कुमार ने कहा कि raxaul jogbani वीकली एक्सप्रेस नई ट्रेन 6 March से प्रधानमंत्री मोदी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए बेतिया से शुभारंभ करेंगे। रक्सौल से उद्घाटन स्पेशल ट्रेन 05529 दोपहर तीन बजे खुलेगी और देर रात साढ़े बारह बजे जोगबनी पहुंच जाएगी। 11 March से raxaul jogbani अप डाउन नियमित एक्सप्रेस ट्रेन सप्ताह के सोमवार को और गुरुवार को चलेगी। रक्सौल से ट्रेन 15501 दिन के 12:40 बजे खुलेगी और देर रात साढ़े दस बजे जोगबनी पहुंच जाएगी। यही जोगबनी से ट्रेन 15502 देर रात पौने बारह बजे खुलेगी और अगले दिन ग्यारह पंद्रह बजे रक्सौल पहुंच जाएगी। उन्होंने यह भी कहा है कि नरकटियागंज गौनाहा नई पैसेंजर ट्रेन का भी 6 March को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बेतिया से शुभारंभ करेंगे। यह ट्रेन 6 March को उद्घाटन स्पेशल और 8 March से नियमित ट्रेन बनकर चलेगी।
जानकारी
के लिए आपको बता दें, jogbani raxaul up down express train के चलने से कोसी क्षेत्र के सुपौल, मिथिलांचल सहित सीमांचल के जिलों को लोगों को काफ़ी फायदा होंगे। ट्रेन कोसी क्षेत्र से सरायगढ़, राघोपुर, ललितग्राम स्टेशन पर रुकेगी। ट्रेन का ठहराव घोड़ासहन, सीतामढ़ी, दरभंगा, सकरी, झंझारपुर, घोघरडीहा, नरमल्ली, ललितग्राम, फारबिसगंज स्टेशनों पर भी दिया गया है। 12 एलएचबी कोच वाली ट्रेन में एसी, स्लीपर और जनरल कोच भी होंगे। कल जो है 6 March को पीएम नरेंद्र मोदी बेतिया से raxaul jogbani नई ट्रेन के शुभारंभ के साथ साथ वहीं सरायगढ़ और ललितग्राम में बनने वाले बाईपास लाइन का भी शिलान्यास बेतिया से ही वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए करेंगे।
उसी दिन सहरसा से ललितग्राम और दरभंगा से झंझारपुर जाने डेमू ट्रेन का विस्तार फॉरबिसगंज से किया जाएगा। चर्चा है कि 2 मार्च के कार्यक्रम के बाद रेलवे अधिकारी 6 मार्च के कार्यक्रम की तैयारी में जुट गई थी। दोस्तों, आपको बता दें, सरायघाट और ललितग्राम बाईपास लाइन के पीएम मोदी के हाथों वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए शिलान्यास कार्यक्रम पहले 2 मार्च को ही होना था। सूत्र बताते हैं कि बेगूसराय में देर शाम पाँच बजे के कार्यक्रम होने के कारण अन्य परियोजना का शिलान्यास पीएम नरेंद्र मोदी कार्यक्रम में नहीं कर पाए। दोस्तों, आपको बता दो, 2 मार्च को जो पीएम नरेंद्र मोदी के हाथों चार एक्सप्रेस को बिहार में हरी झंडी दिखाई गई थी, ये नई ट्रेन सालों पुराने आईसीएफ कोच के साथ जो है चली। आपको बता दें, raxaul jogbani express जो है एससीएफ मॉडर्न कोच के साथ चलेगी। बिहार के लिए यह मार्च महीना पीएम नरेंद्र मोदी इतिहास में यादगार बना दी है, क्योंकि इससे पहले छह एक्सप्रेस को छह दिन के अंदर कभी लॉन्च नहीं किया गया था। सो दोस्तों, इतनी बड़ी लॉन्चिंग पे आपका क्या कहना है, आप लोग कमेंट जरूर कीजिएगा। आगे आने वाले दिनों में बिहार को बहुत सारे गिफ्ट मिलने वाले हैं ट्रेन के क्षेत्र में। तो दोस्तों, आपको अपने वीडियो के माध्यम से पूरा अपडेट करते रहेंगे। ऐसा समाचार मिल रहा है कि वंदे भारत एक्सप्रेस का भी बिहार में ट्रायल जो हो रहा है। सो दोस्तों, अगली आने वाले वीडियो आप लोग जरूर देखिएगा, क्योंकि दोस्तों अगली वीडियो जो आने वाली है वो वंदे भारत एक्सप्रेस जो बिहार में लॉन्च होने वाली है इन्हीं मार्च महीना के अंदर, 10 मार्च से अंदर। सो दोस्तों, आपको डिटेल्स में जो अगली वीडियो में जो है समझाने वाले हैं। I hope guys कि ये वीडियो आप लोगों के लिए अच्छा लगा होगा, तो आप लोग जो कमेंट कर दीजिएगा। चलिए मिलते हैं इसी टाइप के नेक्स्ट वीडियो में। तो नेक्स्ट वीडियो तक के लिए जय हिंद, जय भारत।